नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सबों का मेरे इस Organic green garden चैनल पर और आप बने हैं मेरे साथ यूट्यूब चैनल पर। साथ में उम्मीद रखता हूं कि आप भी स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे। दोस्तों आज की वीडियो की टॉपिक होगी गुलाब प्लांट के ऊपर और आज कुछ हम मोटिवेशनल बात करने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कमेंट्स होते हैं, बहुत सारे ऐसे शिकायत होते हैं जो हमारे चैनल पर अभी गुलाब के लेकर आ रही है। तो कुछ मोटिवेशनल हम बात करेंगे कि हमारे गुलाब के ऊपर क्यों नहीं फ्लावर्स आते हैं या फिर उसकी नई ग्रोथ क्यों नहीं आते हैं। इस तरह की बहुत सारी शिकायत होती है, या फिर हमारे गुलाब जो है अभी सूख जा रही है, उसकी ब्रांचेस सूख जा रही है, या फिर आ, अभी सर गुलाब की सीज़न है, विंटर सीज़न है, तो गुलाब हमारी नई ग्रोथ क्यों नहीं निकल रही है। इसके ऊपर थोड़ी सी हम कुछ बात करेंगे। अगर आप इस वीडियो को देखेंगे तो यकीनन आपके प्लांट की ग्रोथ मैक्सिमम अच्छी ग्रोथ होगी और आपके जो फ्लावर्स होंगे वो बहुत सारे आएंगे। ये आप देख सकते हैं इसकी नई ग्रोथ कितने सारे इसकी, आप ये देख सकते हैं इसके कितने सारे ब्रांच जो है अभी निकल रही है, यहाँ से इसकी नई ग्रोथ आ रही है। तो दोस्तों आ, दो गुलाब पौधे हैं हमारे पास। एक आप ये देख सकते हैं कि किस तरह से इसकी ग्रोथ जो है ये रुकी हुई है। वहीं अगर आप दूसरे गुलाब को देखेंगे तो इसकी ग्रोथ अब काफ़ी फास्ट हो रही है, साइड ब्रांचेस काफ़ी ज़्यादा इसके निकल के आ रहे हैं और यहाँ से भी आप देख सकते हैं, इधर भी आप देख सकते हैं काफ़ी सारे सारे इसके ब्रांचेस आ रहे हैं और इसके फ्लावर्स बहुत सारे लगने वाले हैं। जस्ट इस पौधे की तुलना अगर आप करेंगे तो आप देख सकते हैं ये कितनी डिसेप हो रखी है। आ, अगर देखा जाए तो इसकी ग्रोथ आप देख सकते हैं पूरी तरह से रुक चुकी है, इसकी नई ग्रोथ नहीं आ रही है। ये आप देख सकते हैं फ्लावर्स के जो बर्ड्स होते हैं वो सीड पॉड्स है और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी ग्रोथ रुक चुकी है। तो हमें क्या करनी चाहिए, तो चलिए फ्रेंड्स हम शुरू करते हैं। अभी आप हमारे पास दो गुलाब के पौधे आप देख रहे हैं, एक पुरानी गुलाब के पौधे हैं और इसे एक ये आप देख सकते हैं इसे purning किया गया है। दोस्तों एक बात हमेशा आपको याद रखनी है कि गुलाब पौधे में अगर आप ज़्यादा फूल पाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि गुलाब के पौधे हमारे पास ज़्यादा दिन तक टिके, काफ़ी सालों तक टिके, तो आपको एक बात ध्यान रखनी होगी, आपके पौधे को ट्रिमिंग करनी होगी, purning करनी होगी और रिपोर्ट करनी होगी। मतलब दोस्तों गुलाब को रिपोर्ट किया जाता है, इसके रूट बॉल जो होती है उसे कटाई करके थोड़ी सी हटा दी जाती है, लगभग 40 से 45 परसेंट इसकी रूट को हटानी होती है। साथ ही इसके जो पुरानी ब्रांचेस होती है, जिस तरह से ये आप देख सकते हैं, इसकी हेल्थ आप देख सकते हैं इस गुलाब को कि किस तरह से दिख रही है, काफ़ी ख़राब दिख रही है और इसकी ग्रोथ जो है एकदम से रुक चुकी है। तो नई ग्रोथ लाने के लिए हमें इसे ट्रिम ट्रिम करनी होती है। पुरानी ब्रांचेस जो आप ये देख सकते हैं इस तरह की ब्रांचेस है, उसे हमें इस तरह से नोड एरिया के पास, देखिए यहाँ से ब्रांचेस आप देख सकते हैं, यहाँ से हमें कटिंग करनी होगी। कटिंग करने से क्या होगा, जितने सारे इसकी पुरानी ब्रांचेस है उसे आप कटिंग करके हटाएंगे तो आप देखेंगे इसकी नई ग्रोथ आएगी। इस तरह से ये आप देख सकते हैं, इस तरह की नई ग्रोथ आएगी। और गुलाब में ज़्यादातर जितने नए ब्रांच होंगे उनमें ज़्यादा फूल लगते हैं।
रिपोर्ट हम इस तरह इसलिए हम करते हैं क्योंकि अगर गमले में आपके जो गुलाब के पौधे लगे हैं और लगभग एक साल या फिर डेढ़ साल, दो साल हो जाते हैं लगे हुए, कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं ये कितनी ख़राब हमारी हो चुकी है गुलाब की हालत। तो इसकी रूट जो है काफ़ी बढ़ जाती है गमले के अंदर, तो उसकी रूट हमें कट करके हटानी होगी ताकि इसकी नई वाइट रूट डेवलप हो। जड़ इसकी जो सादा रूट होती है, जो सादे सादे आप देखते होंगे पतले पतले फैब्रस रूट इसे हम कहते हैं, काफ़ी सारी इसकी रूट आती है। तो गुलाब में आप हमेशा याद रखें कि जब सादा रूट जितनी ज़्यादा निकलेगी, नई ग्रोथ इसकी नई जड़ जितनी डेवलप होगी उतनी ऊपर से इसकी नई ग्रोथ निकलेगी और आपके गुलाब पौधे के ऊपर उतने सारे फ्लावर्स होंगे। इसके लिए आपको रिपोर्ट करनी होती है। साल में आप इसे दो बार रिपोर्ट कर सकते हैं। एक है रेनी सीजन, बरसात के सीज़न में, और आप पंद्रह फरवरी के बाद भी आप इसे रिपोर्ट कर सकते हैं। अगर आप नए गार्डनर हैं और आपको रिपोर्टिंग करने की जानकारी नहीं है तो इसकी कंप्लीट वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे रिपोर्ट हम गुलाब को किस तरह से कर सकते हैं उसकी लिंक मैं दे दूंगा। आप उस वीडियो को उस लिंक में अगर आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप उस वीडियो पे शिफ्ट हो जाएंगे और आप उस वीडियो पे देख सकेंगे कि हम गुलाब को रिपोर्ट किस तरह से कर सकते हैं। बहरहाल अभी दोस्तों आप ये देख सकते हैं हमारे पास ऑलरेडी ये हमने रिपोर्ट किया है, तो आप देख सकते हैं कितने सारे इसके जो ब्रांचेस है वो निकल के आई है। अगर आपके गुलाब की हालत इस तरह से है तो आपके पौधे में फ्लावर्स नहीं आएंगे, बहुत ही कम लगेंगे, बिल्कुल एक या दो आएंगे, या हो सकता है कि आपके पौधे जो है धीरे-धीरे सूख जाएंगे। कई बार आप देख सकते हैं इस तरह से ब्रांचेस हमारे सूखने लगते हैं, ये, ये आप देख सकते हैं इस तरह से गुलाब जो है इसकी ब्रांचेस हमारे सूख जाती है। यह है एक डाईबाइक की बीमारी दोस्तों। जब ये गुलाब के ऊपर लगती है तो यहाँ से आप देख सकते हैं ये ऊपर से सूखने लगती है। ये सूखते सूखते नीचे की ओर बढ़ती हो, बढ़ती चली जाती है इस तरह से, और कुछ समय के बाद अगर आप इसे देख रेख नहीं करेंगे तो धीरे धीरे आपके गुलाब जो है पूरी तरह से सूख जाएगी। तो इसे आपको समय से ट्रिम करनी होती है। जो सूखे ब्रांचेस होती है इस तरह से यहाँ से देख सकते हैं, जहाँ लास्ट सूखी हुई है यहाँ देख सकते हैं, जहाँ तक इसकी जहाँ अंत है वहाँ से दो इंच नीचे से आप कट कर दें। इस तरह से कटर से आप इसे यहाँ से आप ये देख सकते हैं, ये हमने कट करके हटा दी है। ये आप देख सकते हैं इस तरह से हम इसे कट करके हटा देंगे। ये सूखी हुई ब्रांचेस आप देख सकते हैं। अगर आप इस तरह से कटाई नहीं करेंगे तो एकदम से आपके गुलाब जो है कुछ समय के बाद वो सूखने लगेगी और कुछ ही दिनों के बाद आपके गुलाब जो है वो ख़राब हो जाएंगे। तो आपको सबसे पहले ये ध्यान देनी है जितने सारे सूखे ब्रांचेस है उसे आपको कट करनी है।
ये देख सकते हैं यहाँ पर भी हमारी सूखी हुई ब्रांचेस हैं, तो इसे भी हम कट करके इस तरह से हटा देंगे। तो इस तरह से आपको ज़रूर ध्यान रखनी चाहिए और जब भी आप कटाई करें इस तरह से जहाँ से भी आप कट करके हटाएंगे वहाँ आप फंगिसाइड का एक लेप आप चढ़ा दें। इस तरह से यहाँ आप देख सकते हैं ये हमने कटिंग की है, तो इस तरह इस जगह पे आप एक फंगिसाइड का पेस्ट बना करके आप इसे इस तरह से लगा सकते हैं यहाँ पर, जिससे आपकी डाईबैक जो है वो नीचे की ओर नहीं आएगी। या आपके पास फंगिसाइड नहीं है तो आप हल्दी का एक पेस्ट बना करके आप यहाँ से लगा सकते हैं। तो ये काम आप ज़रूर करें। और कुछ इस तरह से अगर आपके गुलाब हो चुकी है, अगर आप उसे ध्यान नहीं दिए हैं, आपके एक साल से पुरान ज़्यादा हो चुकी है आपके गमले में लगे हुए और इस तरह से ब्रांचेस आपको दिख रही है, तो आप इसे ज़रूर कटाई करें ताकि इसके नई ब्रांच इस तरह से निकले। कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं। यानी कि कहने का तात्पर्य ये है कि गुलाब को अगर आप गुलाब की हेल्थ अगर आप अच्छा रखना चाहते हैं तो आप इसकी जितनी ट्रिम करेंगे, इसकी पुरानी ब्रांचेस को जितना कटाई करेंगे, उतनी आपके पौधे की हेल्थ बढ़ेगी, उतनी पौधे की आयु बढ़ेगी। बस आपको ध्यान देनी होगी कि हम इसे purning किस तरह से कर सकते हैं। purning करने के बहुत सारे स्टेप है, जैसे हम लाइट purning करते हैं, कभी-कभी हार्ड purning करते हैं। हार्ड purning में हम डायरेक्ट इसे ग्राउंड से ऊपर से जो इसके तने होते हैं वहाँ से हम कट करते हैं, तो वो हमें नहीं करनी चाहिए अभी, क्योंकि हमें अभी फ्ला इसकी रिपोर्टिंग करने का और purning करने का समय निकल चुकी है। तो अभी भी अगर आपके गुलाब कुछ इस तरह के हालत हो चुके हैं तो इस तरह से आप कटाई कर सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं जो इस तरह की ये नोड एरिया है, नोड एरिया इस तरह से होती है जहाँ से ब्रांचेस निकलती है। बस हम इसके सामने हम यहाँ से कट लगाएंगे। फॉर एग्जांपल मैं ये आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ से ये हमने कट कर दी है। अब ये कटिंग हमने कर दी है। अब देखेंगे कुछ ही दिनों के बाद साइड ब्रांचेस यहाँ से डेवलप होंगे, नई ब्रांच निकलेगी और उसमें जो फ्लावर्स होंगे, इसके जो फूल होंगे वो काफ़ी सारी फूल लगने वाले हैं। तो आपको आ, कुछ ब्रांचेस कट करने होंगे, थोड़ी सी केयर करनी होगी। अगर आपको खाद के बारे में नहीं जानकारी है, मतलब खाद या फिर जो हम फर्टिलाइज़र देते हैं, केमिकल फर्टिलाइज़र देते हैं, उनके अगर आपको जानकारी नहीं है तो आपको कम से कम ये तो आपको काम करनी ही होगी। अगर आप गुलाब को खाद नहीं देंगे तब भी ये विंटर में अच्छे खासे फ्लावर्स करते हैं। अगर आप इसे रिपोर्ट करेंगे और सही समय अगर आप इसे खाद देंगे तो आपके प्लांट में इतने सारे फ्लावर्स लगेंगे कि बस कहिए ही मत। तो इन बातों का आपको ज़रूर ध्यान रखें। समय से आप इसे रिपोर्ट कर सकते हैं, purning कर सकते हैं। और अभी आप देख सकते हैं इसे हमने आ, आ, पूर्ण किया हुआ है, purning किया है, जो पुरानी ब्रांचेस को है सभी को हमने कट किया है। तो आप अभी देख सकते हैं इसकी नई ग्रोथ कितनी सारी इसकी नई ग्रोथ जो है निकल के आ रही है। यहाँ आप देख सकते हैं एक नई ब्रांच डेवलप हो रही है और यकीन मानिए जितने सारे इसकी जो ब्रांचेस है हर ब्रांचेस में एक एक कलियाँ लगेगी। तो आप समझ सकते हैं कि इतने सारे ब्रांचेस अगर निकलेंगे हमारे गुलाब प्लांट के ऊपर तो कितने सारे फ्लावर्स लगेंगे। तो ये काम आप ज़रूर कर लें। और जो purning करने का समय है वह है एक है पंद्रह फरवरी और आप एक है बरसात के सीज़न में। ये बरसात के सीज़न में आप करें क्योंकि नए गार्डनर जो होते हैं उनके लिए काफ़ी दिक्कत है, क्योंकि रिपोर्ट हम किस तरह से कर सकते हैं। कभी-कभी डर होती है कि हमारे पौधे ख़राब हो जाएंगे या मर जाएंगे। तो अगर आप बरसात के सीज़न में करेंगे तो डेफिनेटली आपके पौधे मरेंगे नहीं, आपके पौधे इसकी जो ग्रोथ है वो स्टार्ट हो जाएगी। बस आपको ध्यान देनी होगी जब हम इसे रिपोर्ट करते हैं, इसकी जड़ जब हम कटा कटाई करते हैं तो इसकी रूट बॉल को आपको ज़्यादा नहीं छेड़नी है। लगभग 40 परसेंट जो है जड़ को आपको कट करनी है। साथ ही उसकी जो मिट्टी लगी होती है उसे आप उसे बचा के रखें, ज़्यादा मिट्टी आपको बाहर नहीं निकालनी है। तो इसके लिए आपको थोड़ी सी डिटेल से वीडियो आपको देखनी ही होगी, तभी आप गुलाब को रिपोर्ट कर सकते हैं, थोड़ी purning कर सकते हैं। सो ज़्यादा गुलाब पाने के लिए आपको ये काम ज़रूर करने होंगे दोस्तों। अगर इस तरह से आप गुलाब को लगा के छोड़ देंगे और आप सोचेंगे कि आ, सीज़न में हमारे जो है फ्लावर्स लगेंगे या फूल लगेंगे, तो ऐसा नहीं है। गुलाब के लिए जो बेस्ट सीज़न होती है वह है विंटर, यानी कि ठंड के समय में ज़्यादा फ्लावर्स इसमें लगते हैं। तो इसे इसके लिए हमें इसे रेडी करनी होगी। इसे आपको अक्टूबर में भी आप इसे रिपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि अक्टूबर थोड़ी सी ज़्यादा लेट हो जाती है। आप पंद्रह अगस्त या फिर सितंबर, पंद्रह सितंबर तक आप इसे ज़रूर रिपोर्ट कर लें। रिपोर्ट में आप इसकी जड़ को कटाई कर सकते हैं, कुछ कुछ पुरानी ब्रांचेस आप कट कर लें, ताकि अगर आप इसे अक्टूबर सॉरी पंद्रह सितंबर से आप इसे रिपोर्ट करेंगे तो ज़्यादा समय तक आपके गुलाब में जो है फूल लगेंगे। उसके बाद मार्च के बाद थोड़ी सी फ्लावर्स जो है कम हो जाती है। तो इन बातों को आप ज़रूर ध्यान रखें। आप अपने गुलाब को आ, समय से ट्रिमिंग करते रहें, पुरानी ब्रांच को कट करके हटाते रहें, सूखे हुए ब्रांच को कट करके हटाते रहें। आप देखेंगे आपकी नई
और ये देख सकते हैं इसकी ट्रिमिंग हमने कर दी है, जो पुरानी ब्रांचेस थे उसे हमने कट करके हटा दिया है। ये आप देख सकते हैं काफ़ी इसे हटाया हुआ है और अब देखेंगे इसमें बहुत ही जल्दी इसकी नई ग्रोथ आएगी। सभी में हर जगह से एक नई ब्रांच डेवलप होगी और इस तरह से हमारे गुलाब जो है वो बूसी हो जाएगी। और कुछ ही दिनों के बाद, लगभग डेढ़ महीने के बाद आप इसकी रिजल्ट अगर आप देखेंगे तो आप चौंक जाएंगे, क्योंकि अभी विंटर चल रही है और गुलाब में, गुलाब के लिए जो फ्लावर्स के लिए जो बेस्ट सीजन होती है वह है विंटर, और विंटर में काफ़ी सारे जो है फ्लावर्स करते हैं। ये देख सकते हैं कितने सारे हमने ब्रांचेस को कट करके हटाया हुआ है। तो इस तरह से आप भी कर सकते हैं। आ, वीडियो को डिटेल से देखने के लिए कई सारी वीडियो हमारी बनी हुई है गुलाब की प्लांट के ऊपर, उस पर आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। बस मैंने थोड़ी सी एक मोटिवेट करने के लिए ये वीडियो आपको हमने बना दी है, क्योंकि ये गुलाब हमारे पास पड़े हुए थे, तो मैंने देख सोचा कि क्यों ना आपके साथ एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर दूँ। सो I hope ये वीडियो जरूर आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो एक लाइक कीजिएगा, then channel पे अगर आप नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो आप हमेशा देख सके। और साथ ही बेल आइकन घंटे को प्रेस कर ले, ऑल ऑप्शन पर सेट कर ले, ताकि इस तरह की वीडियो आपको हर समय मिलती रहे। मिलते हैं दोस्तों फिर से किसी नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए good bye and see you and take care.